कांग्रेस नेता jyotiraditya scindia ने बीजेपी पर तंज कसते हुए कहा कि जब चुनाव आते हैं तभी बीजेपी को राम मंदिर का मुद्दा याद आता है। बीजेपी की नाटक नौटंकी अब देश की जनता के सामने नहीं चलने वाली।
अच्छा, एक और चीज आपने देखा होगा डेवलपमेंट सिंधिया जी, जो अयोध्या में हो रहा है, 5 राज्यों में चुनाव चल रहे हैं, अयोध्या में वहां पर vishwa hindu parishad, शिवसेना सब लोग जुट रहे हैं। कहा जा रहा है कि वहां पर माहौल थोड़ा तनावपूर्ण हो गया है।
देखिए, जब भाजपा हर बार जब चुनाव आता है तो भाजपा हर बार राम मंदिर के मुद्दे को उठाती है। मैंने ये कई बार कहा है कि कसम गीता की खाते हैं, लेकिन कि मंदिर वहीं बनाएंगे, लेकिन तारीख नहीं बताएंगे। हर 5 साल में यही मुद्दा उठता है और 5 साल के दरमियान शिथिल हो जाता है। ये भाजपा की नाटक नौटंकी अब देश की जनता से नहीं चलने वाली। देश की जनता रोज की रोजी रोटी, दाम, सुरक्षा, अमन चैन, इस बात में विश्वास रखती है।
शिवसेना और शिवसेना के नेताओं का जो अयोध्या दौरा है राम मंदिर निर्माण के नाम पे, ये महज नौटंकी है, क्योंकि राम मंदिर निर्माण का कोई प्लान ही नहीं है। अभी पूरा प्रकरण कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में पड़ा हुआ है। सुप्रीम कोर्ट का अभी तक कुछ फैसला नहीं है। पूरे इस जमीन के टाइटल को लेकर के एक विवाद बना हुआ है। ऐसे में मंदिर निर्माण के नाम पे जो लोग पूरे धूम धड़ाके के साथ अयोध्या गए हैं, वो दरअसल महज दिखावा कर रहे हैं और एक नौटंकी कर रहे हैं।
या संत महंत आएंगे, अखाड़े के जो लोग हैं वो भी आएंगे, वो वहाँ राम मंदिर बनना चाहिए, इस उद्देश्य पर पक्के हैं, कायम हैं। अब ये मंदिर कैसे बनेगा? एक मांग ये है कि सरकार ने कानून बनाना चाहिए या एक ऑर्डिनेंस, अध्यादेश निकालना चाहिए। जहाँ तक मेरी समझ है, मुझे लगता है कि उच्चतम न्यायालय ने जनवरी में इस मामले को रखा है, तो वहाँ तक सरकार रुकेगी और उसके बाद में अध्यादेश निकालना हो या कानून बना हो, वो कदम लेगी, ऐसा मुझे लगता है। ये मेरी सोच है, मेरी समझ है, ऐसा ही आप समझिए।
आज का समय जो है अयोध्या में भीड़ है। जब नेता इकट्ठा होते हैं तो तमाम सी बातें होती हैं। हम तो ये बार बार ये जो इससे पहले भी कह चुके हैं कि मामला सुप्रीम कोर्ट में है, ना कानून बन सकता है ना अध्यादेश आ सकता है। उदय ठाकुर जी ने जो कुछ भी कहा है इसकी जिम्मेदार सरकार है। क्या कहा है उन्होंने ये सरकार सुने, हम इनके जो है इनके बात का मेरे पास कोई जवाब नहीं है।